नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कौन-कौन सी कॉमन antibiotic दिया जाता है tooth infection में, मतलब दांतों की infection में कौन-कौन से antibiotics दिया जाता है। अगर आप एक मरीज़ हो दांतों की और आपके दांत की infection हो चुका है या फिर after any kind of tooth surgery उसके साथ साथ आपको antibiotics दिया जाता है जिससे कि infection आपके दांत में ना हो, तो कौन-कौन से ऐसे antibiotics आपको दिया जाएगा उसके बारे में इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। देखो यहाँ पर बहुत सिंपल सी बात है, मैं आपको समझा सकता हूँ कि ये चार प्रकार के antibiotics ही है जो antibiotic दिया जाता है tooth infection में, मतलब दांतों की infection में। तो उसको सिंपल से आप याद रख सकते हो आम का ए एम सी ए बोल के। तो पहले जो antibiotic यूज़ होता है एमॉक्सिसिलिन। दांतों की infection में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला antibiotic होता है एमॉक्सिसिलिन। एमॉक्सिसिलिन antibiotic जो है वो बैक्टीरिया को मार देता है, ग्रोथ होना नहीं, ग्रोथ होने नहीं देता है, इसीलिए एमॉक्सिसिलिन बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है दांतों के लिए, खास करके बहुत अच्छे तरीके से ये काम करता है, इस हिसाब से एमॉक्सिसिलिन दिया जाता है। उसके बाद आता है M, M for metronidazole. Metronidazole एक ऑलराउंडर antibiotic है जो कि ना तो सिर्फ दांत के infection में, पेट के infection में भी बहुत ज़्यादा काम आता है। इनफैक्ट किसी भी प्रकार के सर्जरी, आफ्टर सर्जरी infection को रोकने के लिए, सर्जरी के बाद कोई भी प्रकार की infection को रोकने के लिए, सॉफ्ट टिश्यू का infection हो, दांतों की infection हो, बोन्स की infection हो, हड्डियों की, ये सारे जगह पे मेट्रोनिडाजोल यूज़ हो सकता है। और मेट्रोनिडाजोल के खिलाफ antibiotic रेजिस्टेंस भी बैक्टीरिया को तैयार करने में टाइम लगता है, पॉसिबल नहीं इतना आसानी से, इसीलिए मेट्रोनिडाजोल यूज़ करना एक सेफ antibiotic की तरह हम इसको यूज़ कर सकते हैं, सेफ माना जाता है। उसके बाद आते हैं सी फॉर क्लिंडामाइसिन। क्लिंडामाइसिन एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic है, मतलब क्लिंडामाइसिन का कोई स्पेसिफिक टारगेट नहीं है कि किसी प्रकार के बैक्टीरिया को ही ये ढूंढ के मारेगा, ये किसी भी प्रकार के बैक्टीरिया को मार सकता है। इसी ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, इसीलिए इसको डॉक्टर्स यूज़ करते हैं, डेंटिस्ट यूज़ करते हैं, क्योंकि ये जो antibiotic है इसको देने का मतलब ये होता है कि आपको किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल infection हो, स्ट्रेप्टोकॉकस हो, स्टेफाइलोकॉकस हो, या फिर किसी भी प्रकार के वेरी कॉमन इन्फेक्टिव एजेंट जो कि एयर से आता है या फिर खाने से हमारे दांत में इन्फेक्ट कर सकता है हमको, उससे हमको प्रोटेक्ट करके रखेगा, क्योंकि किसी भी बैक्टीरिया के खिलाफ ये लड़ सकता है, इसीलिए क्लिंडामाइसिन दिया जाता है। ये तीन प्रकार के antibiotic ज़्यादा दिया जाता है। अपार्ट फ्रॉम that एजिथ्रोमाइसिन है fourth last type of antibiotic जो कि आपके दांत के infection में दिया जा सकता है, मगर बहुत कम, कम केसेस है जहाँ पे ये दिया जाता है, क्योंकि आ, बाकी तीन antibiotic से ही काम बन जाता है। एजिथ्रोमाइसिन को पर्टिकुलरली दिया जाता है for the treatment of ear nose throat infection, E N T। अगर फेरिंजाइटिस है, किसी का बैक्टीरियल सेकेंडरी infection हो रहा है फेरिंग्स में, तो वहाँ पे भी इसके कारण एजिथ्रोमाइसिन दिया जाता है।
आप जानते हो कि फीवर वगैरह में जब बुखार वगैरह होता है उसके साथ साथ infection होता है, वहाँ पे भी एजिथ्रोमाइसिन दिया जाता है। तो इसीलिए एजिथ्रोमाइसिन का यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है कुछ दो तीन सालों में आफ्टर कोविड। तो इसीलिए एक बहुत कंसर्न हो गया कि एजिथ्रोमाइसिन के रेजिस्टेंस को लेकर। इसीलिए अभी एजिथ्रोमाइसिन को बेहतर है कि हम कुछ दिनों के लिए छोड़ दें, उतना मत इस्तेमाल करें ताकि antibiotic रेजिस्टेंस डेवलप ना कर जाए। बाकी तीन प्रकार के ड्रग दिया जाता है, antibiotics दिया जाता है फॉर dental infection और tooth infection. अगर आप बात करते हो कि ये सारे प्रकार के जो antibiotics है इनको दिया जाना और इसका मात्रा क्या होना चाहिए, डिपेंड करता है अगेन आपके डॉक्टर इवेल्युएट करेंगे आपके दांतों की कंडीशन, क्या आपके दांत की सर्जरी हुआ है उसके बाद आपको यह दिया जा रहा है, या फिर आ, किसी तरीके का infection ऑलरेडी हो चुका है इसको रोकने के लिए, ठीक करने के लिए दिया जा रहा है। इस हिसाब से आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि किस प्रकार के antibiotics आपको देना है, उसके बाद ही वो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करेंगे antibiotics. Antibiotic without knowing proper dosage आपको लेना ही नहीं चाहिए, क्योंकि उसको गलत तरीके से इस्तेमाल करने के कारण ही एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बनता है, सुपर बग्स पैदा होते हैं। इसके बारे में अगर आपको डिटेल में जानना है कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस क्या है आ, और क्यों ये बहुत ही खतरे आ, ये बहुत ही बड़ा खतरा हो रहे होने वाला है वर्ल्ड के सामने, चुनौती होने वाला है साइंटिस्ट के सामने, इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया, आप वीडियो को देख सकते हो। और यहाँ पे ये जनरली एंटीबायोटिक जितना भी है, जनरली ये तो दो एंटीबायोटिक पर डे करके पाँच दिन या फिर तीन एंटीबायोटिक करके तीन दिन से लेकर पाँच दिन या फिर सात दिन तक भी दिया जा सकता है। मगर डोजेज को जो भी आपको दिया गया है आफ्टर इवेल्युएशन, उस डोज को आपको कंप्लीटली जिस हिसाब से दिया गया आपको कंप्लीटली लेना है। शायद दो दिन या तीन दिन इस्तेमाल करने से ही आप ठीक होने लगोगे, ऐसा लगेगा सब कुछ ठीक हो चुका है, फिर भी आपको इस डोज को कंप्लीट करना है। यही antibiotics का सबसे इंपॉर्टेंट सबक है आपके लिए कि आप डोज को कंप्लीट करें। Without doing that you are threatening others life, आप बाकी लोगों की भी लाइफ को, जान को भी खतरे में डाल रहे हो। So that's be a responsible citizen and do not self administer antibiotic. Doctor से सलाह लें, आपकी कंडीशन ऊपर बेस करके जो antibiotics दिया जाएगा उसी को ट्रीटमेंट के लिए यूज इस्तेमाल करें। This video is purely for an education perspective to understand the antibiotics used after tooth infection. तो आशा करते हैं कि वीडियो अच्छा लगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.